नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, आरआरबी इलाहाबाद की तरफ से रिगार्डिंग एनटीपीसी के एप्लीकेशन फॉर्म का स्टेटस के रिगार्डिंग जो है इन्होंने एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स यहाँ पे जारी किया हुआ है। तो आप लोग जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद इलाहाबाद के यहाँ पे आप लोग नोटिस को देख सकते हैं। इसमें आपका दिया हुआ है कि notice for checking the application status जो आपका एनटीपीसी के लिए है। तो ये जो आप लोग ओपन कीजिएगा तो इसमें आपको जो है सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे रिगार्डिंग जो आपका एनटीपीसी का जो फॉर्म आपने फिल किया हुआ था। तो इसमें देखिए दो कैटेगरी में आपको मिलेगा। एक आपका रहेगा इसमें कि जो है आपका एप्लीकेशन आइदर या तो प्रोविजनली एलिजिबल आपका हो चुका है, मतलब वो जो एक्सेप्ट हो चुका है, और दूसरा रहेगा इसमें कि रिजेक्टेड, यानी कि एप्लीकेशन आपका रिजेक्ट हो चुका है। तो इसके साथ में देखिए रीजन्स भी दिया रहेगा कि किस कारण से जो है आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट किया गया हुआ है। तो ये जो है आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद जो आपका रिस्पेक्टिव वेबसाइट है तो वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब देखिए जो इसके रिगार्डिंग जिनका एप्लीकेशन मतलब कि जो रिजेक्ट हो चुका है तो उनको जो है जो भी उनके ईमेल आईडी या एसएमएस जो भी मोबाइल नंबर आपने दिया होगा तो उसके थ्रू जो है आपको मिल जाएगी। और यहाँ पे देखिए जो स्टेटस है एप्लीकेशन का, तो ये जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और साथ में जो डेट ऑफ बर्थ है तो आप लोग ये डाल के देख सकते हैं। और जो लिंक जो एक्टिव होगा आपका, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट करना, ये इक्कीस नौ दो हज़ार बीस से लेके तीस नौ दो हज़ार बीस तक के बीच में रहेगा। तो इन इक्कीस नौ और तीस के नौ दो हज़ार बीस के बीच में जो है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। अब इसमें देखिए यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस लिखा हुआ है, दो हज़ार बीस आपका ये होना चाहिए, ये रॉन्ग प्रिंटिंग दिया हुआ है यहाँ पे। तो ये इक्कीस से आपका ये स्टार्ट होगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पे ये भी दिया आपका यहाँ पे कि ये जो लिस्ट तैयार करने में इन्होंने बहुत ही जो है अच्छे से इन्होंने अच्छे से ध्यान दे के बनाया हुआ है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं रखी गई है। अगर कोई अगर आता है तो वो जो है आरआरबी के पास राइट रहेगा कि उसको फिर से रेक्टिफाई कर सकता है बाद में। लेकिन आप लोग स्टेटस चेक कीजिएगा तो उससे जो है आपको पता चल जाएगा। और बाद में ये मौका भी दिया जा सकता है अगर ज़्यादा लोगों का अगर रिजेक्ट हुआ होगा तो, तो उसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा रिजेक्ट हो चुका है तो आप क्या करेंगे हम। अब आगे देखिए इसमें और भी आपका दिया हुआ है यहाँ पे कि जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट है जिनका जो प्योरली जो है प्रोविजनली एक्सेप्ट कर गया है इनका यहाँ पे, तो वो जो है उनका कैंसिल भी किया जा सकता है कोई भी स्टेज पे रिक्रूटमेंट प्रोसेस पे। अगर मान लीजिए कि वो जो है उन्होंने एप्लीकेशन अगर गलत तरीके से फॉर्म फिल किया होगा या फिर और भी कोई कारण होंगे कि जिनके थ्रू जो है वो उसमें आपने कुछ मिसप्रिंट किया होगा आपने या फिर कुछ गलत तरीके से आपने फॉर्म को भरा होगा तो, और ये चीज़ इसमें मेंशन आपका दिया हुआ है। अब आगे देखिए इसमें दिया आपका यहाँ पे कि जो कैंडिडेट है तो वो ऑफिशियल वेबसाइट पे ही विजिट करे अपना लेटेस्ट अपडेट के लिए रिगार्डिंग किसी भी चीज़ के बारे में आपको नॉलेज लेना होगा। तो ये आपका आज ही का डेट का दिया हुआ है आपका सोलह नौ दो हज़ार बीस का। तो एप्लीकेशन स्टेटस जो है आपका दिया इक्कीस नौ दो हज़ार बीस से लेकर तीस नौ दो हज़ार बीस तक के बीच में आपका अवेलेबल रहेगा। तो इस तरीके से देखिए जो आपका एप्लीकेशन स्टेटस दे रहा है तो आपका एग्जाम टाइम पे ही होने की संभावना है बहुत ज़्यादा है। तो आप लोग अपना तैयारी करते रहिए। हमने भी जो है सेशन स्टार्ट किया हुआ है जनरल साइंस का, और उसके बाद फिर हमने जो है इन्वायरमेंट का भी जो है बेसिक्स हमने स्टार्ट किया हुआ है। तो इस तरीके से हम जनरल नॉलेज का या फिर जनरल स्टडी के जितने भी आपके पोर्शन दिए हुए हैं उसमें सिलेबस में, तो वो आपको हम पूरा कंप्लीट करा देंगे। तो आपको इसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग पढ़ते रहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।